पूछता है भारत कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या केस में सबसे बड़ा संदिग्ध कौन है?
सुशांत सिंह राजपूत वाले मामले को जल्दी चार साल पूरे होने को हैं, पर कहा जा रहा है कि इस पूरे मामले में रूप कुमार शॉ जी ने जिस प्रकार बड़े खुलासे करे थे, जिस प्रकार उन्होंने बताया था कि किस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत की जब डेथ हुई थी, उनका शरीर पहुंचा था तो किस प्रकार उन्होंने चोटों के निशान देखे थे, इन सारे सबूतों के बावजूद आज तक ये मामला सॉल्व नहीं हो पाया। दूसरी तरफ सिटीजन कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर इतने बड़े दावे हुए, उसके बावजूद आज भी मामला पेंडिंग है। और साथ में कहा जा रहा है कि टीवी इंडस्ट्री का इतना बड़ा एक्टर अचानक से खो जाता है, गुमशुदा हो जाता है, कहाँ वो चला गया किसी को इसकी परवाह नहीं है। सलमान खान के घर के बाहर गोली चलती है, फायरिंग होती है और तुरंत ही सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग करने वालों को पकड़ा जाता है। पर टीवी इंडस्ट्री का इतना बड़ा एक्टर आज वो लापता है। लगभग कहा जा रहा है कि आठ दिन होने को हैं, पर अभी तक कोई भी बड़ी अपडेट नहीं है उस एक्टर को लेकर। कौन है वो सब चीज़ आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर। पर उससे पहले आपसे अपील करेंगे, अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे पहले तो सुशांत केस में बहुत सारी चीज़ें निकल के आई थी। इस पूरे मामले में कई सारे बड़े-बड़े दावे हुए, जिस प्रकार कहा जा रहा था कि इस पूरे मामले के अंदर कई सारे सवालों को लेकर बातें हुई कि सुशांत की डेथ कैसे हुई, किस प्रकार सुशांत सिंह राजपूत का शरीर बरामद हुआ, किस तरीके से उसके घर पर रहने वाले जो स्टाफ मेंबर्स थे उन्होंने बड़े-बड़े दावे किए। और वहीं पर रिया चक्रवर्ती पर भी बहुत ही गंभीर सवाल उठे थे। रिया चक्रवर्ती फिलहाल तो आजकल अपनी लाइफ एंजॉय कर रही हैं, मौज काट रही हैं, पर एक वक्त था जब रिया चक्रवर्ती पर बहुत सवाल उठे थे और कहीं ना कहीं बड़ी-बड़ी एजेंसीज ने उनके ऊपर गंभीर आरोप लगाए थे। एनसीबी, ईडी ने अपनी जांच में ये पाया था कि रिया जो थी वो ड्रग्स के साथ जुड़ी थी, रिया सुशांत के पैसों के साथ खेल रही थी, कुछ इस प्रकार उन पर आरोप लगे थे। पर जब ये जांच आगे बढ़ी तो धीरे-धीरे वो आरोप कहाँ चले गए ये पता ही नहीं लगा, वो एजेंसीज कहाँ चली गई उसको लेकर भी कोई अपडेट निकल के नहीं आई, क्योंकि अच-, अचानक से एजेंसी शांत हो गई, चुप हो गई। और जो सुशांत केस चल रहा था, जिस केस की जांच चल रही थी, वो जांच रुक जाती है, केस पेंडिंग पड़ जाता है। और वहीं पे दावा ये भी होता है कि जहां पर रिया चक्रवर्ती के ऊपर इतने गंभीर सवाल उठे थे, एनसीबी ने चार्जशीट में रिया का नाम लिखा था, उनके भाई का नाम लिखा था, वहीं पे कहा जा रहा है कि फिलहाल ऐसा दावा होता है कि अब लगता है कि रिया को क्लीन चिट दे दी गई है और सुशांत मामला हमेशा के लिए क्या पेंडिंग मामला बन गया है, क्योंकि कहा जा रहा है कि चार साल से सुशांत के फैंस आज भी न्याय मांग रहे हैं। हाल ही में उनके सिस्टर ने न्याय मांगने के लिए, न्याय पाने के लिए एक मुहिम का भी आयोजन किया है, जहां पर उन्होंने हाथ की कलाई में लाल कपड़ा या माथे में लाल कपड़ा बांधकर एक हैशटैग को ट्रेंड करने की मांग करी है और कहा जा रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत के न्याय के लिए अपील शुरू कर दी है उन्होंने भी। तो देखने वाला विषय है कि चार साल पूरे होने को हैं, पर इन चार सालों के बीच में इतना सब कुछ हुआ, जहां पर रूप कुमार शौजी निकल के आए। रूप कुमार शौजी के कई बड़े दावे निकल के आए, जिस प्रकार उन्होंने दावे करे कि सुशांत के साथ हुआ क्या था, सुशांत की डेथ कैसे हुई है, सुशांत सिंह राजपूत के साथ अचानक से क्या हो गया उस रात, सुशांत का शरीर जब कूपर पहुंचा तो उनके शरीर पर चोटों के निशान थे, किसी ने दावा करा उनके पैरों में सुइयां खोबी थी, किसी ने दावा करा कि उनके पैर की हड्डी टूटी थी, किसी ने दावा करा कि उनकी आंखें काली पड़ गई थी, मतलब आंखों में चोटों के निशान दिखाई दे रहे थे। ऐसे कई सारे लोगों ने दावे करे, जिसमें रूप कुमार शौजी ने दावा करा। साथ में कहा जाता है कि कुछ और भी लोग थे जो कहा जा रहा है कि कूपर में काम करते थे, उन स्टाफ मेंबर्स ने भी दावा करा था, जिनकी वीडियो कहा जा रहा है कि सोशल मीडिया से नहीं न्यूज़ मीडिया से वायरल हुई थी। न्यूज़ मीडिया में आकर उन्होंने अपनी बातें रखनी शुरू करी, जिसके बाद सुशांत केस में बहुत सारे सवाल उठे थे। और सुशांत केस होने से पहले ऐसे कई सारे मामले हैं जिनमें सवाल उठ चुके हैं, जैसे कि दिव्या भारती वाला मामला हो, जिया खान का मामला हो, या फिर दिशा का मामला हो, और उसी के साथ एक और बड़ी एक्ट्रेस थी श्रीदेवी जी, उनका मामला हो। तो कई सारे चीज़ों को लेकर सवाल पहले उठ चुका है इस बॉलीवुड इंडस्ट्री के अंदर, क्योंकि बॉलीवुड इंडस्ट्री में अचानक से सब कुछ होता नहीं है, इसके पीछे कुछ ना कुछ वजह होती है। और जिस प्रकार कहा जा रहा है कि इन वजहों में बहुत सारी लिस्ट है जो इस समय सामने दिखाई दे रही है। सोशल मीडिया पे अगर आप सर्च करेंगे, गूगल पे सर्च करेंगे, तो आपको ऐसे बहुत सारे एक्टर मिल जाएंगे जो पता नहीं अचानक से कहाँ लापता हो गए और लगभग सालों तक मिले ही नहीं वो, और आज तक उनको लेकर कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। पर इसी के बीच अगर हम आपको ये बताएं कि बॉलीवुड एक्टर के साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इसको लेकर तो बहुत बातें होती हैं, पर टीवी इंडस्ट्री का अगर एक जाना माना नाम, एक बहुत बड़े टीवी सीरियल में काम कर चुका एक्टर अचानक से गायब हो जाए, घर से वो निकलता है मुंबई के लिए और मुंबई पहुंचता ही नहीं है, पहले ही गायब हो जाता है। दो दिन के बाद एक सीसीटीवी फुटेज बरामद होती है, वहाँ पर वो दिख जाता है। पर आज कहा जा रहा है कि लगभग आठवां दिन है और आठ दिन से वो इंसान ना घर पहुंचा, ना किसी को पता वो गया कहाँ। वो कौन है? वो है तारक मेहता उल्टा चश्मा के अंदर काम करने वाले सोढ़ी जो बनते थे, जिनका नाम गुरचरण था। कहा जा रहा है कि गुरचरण गायब हो गए हैं, ऐसा दावा किया जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं किडनैप हो गए हैं, कुछ कह रहे हैं पता नहीं कहाँ चले गए हैं। दावा होता है कि 22 अप्रैल को गुरचरण दिल्ली से मुंबई की ओर निकले। पहले वो दिल्ली अपने घर से एयरपोर्ट के लिए निकले और कहा जा रहा है कि एक दोस्त उनको मुंबई में पिकअप करने आने वाली थी। जब वो मुंबई नहीं पहुंचे तो दोस्त ने फैमिली को बताया, तो पता लगता है कि गुरचरण तो घर से एयरपोर्ट के लिए निकल गई थी, उनकी फ़्लाइट भी बुक थी। अब वो बाद में कहा जा रहा है कि पुलिस ने जांच करी तो पता लगा कि गुरचरण ने उस फ्लाइट में कदम ही नहीं रखा जिस फ्लाइट से वो दिल्ली से मुंबई आने वाले थे, तो वो दिल्ली से ही गायब हुए हैं। जिसके बाद पुलिस की जाँच शुरू होती है। पुलिस की जाँच शुरू होने के बाद पता लगता है कि गुरचरण दो दिन तक पालम के आसपास ही उनकी लोकेशन दिखा रही थी और दिल्ली के पालम में कहा जा रहा है कि उनकी लोकेशन दिखाने का मतलब ये था कि वो दिल्ली में ही थे और दो दिन तक अगर वो दिल्ली में थे तो वो अपने घर क्यों नहीं गए। पहला ये सवाल लोगों के मन में आया। दूसरा सवाल ये आया कि गुरचरण के अकाउंट से मतलब उनके एटीएम से सात हज़ार रुपये किसी ने निकाले थे। अब वो गुरचरण थे या कोई और था, इसको लेकर पता नहीं लग रहा, पर एक सीसीटीवी फुटेज निकल के आ रही है जहां पर गुरचरण को स्पॉट किया जा रहा है। मतलब जो सोडी है उनको स्पॉट किया गया 24 अप्रैल के आसपास, और उसके बाद से लेकर अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन उनकी निकल के नहीं आ रही है। तारक मेहता शो के कहा जा रहा है कि जो बनाते हैं, जिनका नाम आसिफ मोदी है, उन्होंने एक ट्वीट करा है गुरचरण के लिए, पर लोगों ने दावा करा ये तो फॉर्मेलिटी की गई है, पुलिस को टैग करना चाहिए, पुलिस से अपील करनी चाहिए कि जल्दी इस पूरे मामले को सॉल्व किया जाए। लोगों ने अब कंपैरिजन करने शुरू कर दिए हैं। लोगों का कहना है कि सलमान खान का केस हुआ तो कितनी जल्दी जांच हुई, बहुत बड़ी बड़ी टीमें बन जाती है और यहाँ तक कि जो मुख्यमंत्री हैं वो भी सामने आते हैं। पर दूसरी तरफ एक टीवी सीरियल में काम करने वाला बेहतरीन कलाकार सालों तक उसने एक टीवी सीरियल में काम करा और अचानक से गायब हो जाता है। इन्फॉर्मेशन उसको लेकर कुछ निकल के नहीं आ रही है, पर जांच चल रही है, ऐसा दावा हो रहा है। तो अब लोग यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं कि सलमान खान को लेकर कुछ भी होता है तो बहुत जल्दी जांच होती है, पर किसी TV Actor के साथ कुछ ऐसा होता है तो जांच होती है पर बहुत धीरे धीरे होती है, ऐसा लोग अब दावा कर रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से। पर देखने वाला विषय है कि यहाँ पर जो सोडी है, जो गुरचरण है, उनको लेकर इन्फॉर्मेशन कुछ निकल के तो नहीं आ रही है, पर दावा हो रहा है कि उनको जो स्पॉट किया गया था दो दिन के बाद, अभी उन एंगल में जांच कर रही है पुलिस। किडनैपिंग का ही केस दर्ज किया है, ऐसा भी दावा हो रहा है। अब इस केस में क्या है पूरा सच वो तो तभी पता लगेगा जब पूरी इन्फॉर्मेशन निकल के आएगी सोडी मतलब गुरचरण को लेकर। तो इंतज़ार करते हैं कि आखिरकार सोडी के साथ जो और कलाकार काम करते थे तारक मेहता उल्टा चश्मा में, क्या उन्होंने पुलिस से अपील करी है कि गुरचरण को लेकर अपडेट दी जाए? क्या उन्होंने अपील करी है कि गुरचरण को लेकर जल्दी से जल्दी कार्रवाई तेज की जाए? क्या उन्होंने कोई अपील करी है? क्या उन्होंने परिवार से कांटेक्ट किया है? इसको लेकर कुछ निकल के नहीं आ रहा है, पर इंतजार करना पड़ेगा कि आखिरकार सोडी या फिर जो गुरचरण है, जिनका असली नाम गुरचरण है, टीवी सीरियल के अंदर वो सोडी का किरदार निभाते थे, उनको लेकर जैसी कोई अपडेट निकल के आएगी हम जरूर आपको बताएंगे। पर सबसे पहले आपसे यहाँ पर अपील करेंगे, अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो एक बार लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और साथ में हमारा नया चैनल है Sagar Bhalla 18 जो YouTube का है, Instagram का भी सेम Sagar Bhalla 18 है, Facebook का Sagar Bhalla है, उन सबके साथ जुड़िएगा, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। और साथ में हमारा टेलीग्राम का भी चैनल आ चुका है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी, नमस्कार, जय हिंद।